हेलो नमस्कार साथियों, आज हम देखने वाले हैं bihar iti mop up counselling से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ समझ लेंगे। और ये जो है बिहार 2020 का merit list समझ लेंगे जो किस तरह से क्या होगा, यानी कि 2021 में किस तरह आएगा। और जल्दी समझ लीजिए जो चेक करने का तरीका क्या होगा, ठीक है। और लिस्ट में आपका रोल नंबर आया कि नहीं आया ये भी जानेंगे इस वीडियो में, और आ गया तो क्या करना होगा आगे। कई स्टूडेंट का कई तरह से कमेंट आ रहा था, सर जो क्या करना होगा आगे, पटना जाना होगा या नहीं जाना होगा, ये सब डाउट क्लियर होने वाला है इस वीडियो में। आपको वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ये जो है 2020 का जो है merit list जारी किया गया था mop-up counselling का, उसी के माध्यम से हम समझेंगे जो 2021 में आएगा तो किस तरह से चेक करेंगे और क्या करना होगा और किस दिन जाना होगा, ये सभी जानने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और पूरे डिटेल के साथ समझ लीजिए जो क्या करना होगा, कैसे चेक करना होगा, किस दिन जाना होगा आपको। तो वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। और अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप सब्सक्राइब करके और बेल आइकन दबा देंगे तो आपके लिए हेल्पफुल होगा। इसलिए मैं कहता हूँ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पल पल का मिलता रहे और एक भी चीज़ मिस ना हो आपका। अगर मिस होने के बाद काफ़ी प्रॉब्लम होता है, इसलिए आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और समझते हैं क्या प्रोसेस रहेगा, क्या करना होगा आगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं ये जो है offline mop-up counselling जो हुआ था पिछले साल, उसका जो है ये नोटिफिकेशन और ये जो लिस्ट जारी किया गया था mop-up counselling का, उससे हम समझने वाले हैं जो इस बार आएगा तो किस तरह से क्या करना है और कैसे चेक करना है। तो आप इसमें देख लीजिए, ये जो है bihar iti प्रवेश परीक्षा, यानी कि ये जो है 2020 का है और इसका जो भी counselling होगा आपका यहाँ पर होगा, IAS संघ भवन पटना में, ठीक है। इसका जो counselling होगा आपका अगर लिस्ट में नाम आ जाएगा तो counselling होगा IAS भवन पटना, यानी कि पटना में आपको जाकर के counselling करवाना होगा, ठीक है। उसके बाद ये देख लीजिए 20 का है, यानी कि यहाँ पर जो रहेगा इस बार आएगा तो 21 लिखा हुआ रहेगा ऑलरेडी, ठीक है। तो चलिए हम आगे देखते हैं। आगे आप समझ सकते हैं इसमें जो है दिया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेंशन किया गया है offline mop-up counselling, ठीक है। तो ये जो है offline mop-up counselling पिछले साल का जो हुआ था और इसमें NCVT और SCVT दोनों का था। आप देख सकते हैं ट्रेड का दिया गया और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या लिखा गया है। यहाँ पर परिषद कार्यालय IAS संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट पटना 14 में, ठीक है, आयोजित होगा। इसका जो है जो भी counselling होगा यहाँ पर देख सकते हैं, counselling जो होगा यहाँ पर होगा आपका, इस जगह पे काउंसलिंग होगा, यानी कि पटना में आपको काउंसलिंग होगा जिन कैंडिडेट का इसमें नाम आ जाता है लिस्ट में। तो उसके बाद चलिए देख लेते हैं नीचे, आप यहाँ पर देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप री allotment for N C V T S C V T, और ये जो है district wise ITI merit list of offline mop up counselling जो है इस तरह से आपका जारी किया जाएगा 2021 में, ठीक है। उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पर जो है ये जो है फर्स्ट में पटना डिस्ट्रिक्ट का दिया गया है, जीरो वन कोड दिया गया है पटना डिस्ट्रिक्ट का। उसके इसमें जो मेंशन है देख लीजिए आप, डेट डेट टाइम मेंशन रहेगा और इंटरव्यू और आपका जो है किस दिन जाना है यहाँ पर आपका शो करेगा। और ये जो काउंसलिंग स्टार्ट होता है यानी कि आपको 10 बजे से काउंसलिंग जो है स्टार्ट हो जाता है। ये जब merit list जारी किया जाएगा तो आपको हमारे चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। और ये जो है अभी पिछले साल का है, तो इसको जो है आपको रोल नंबर कैसे चेक करना है तो आपको जो है कंट्रोल एफ करके भी चेक कर सकते हैं, और नहीं तो आप अगर फ़ोन में डाउनलोड करेंगे ये जो पीडीएफ जिस दिन जारी होगा यानी कि 22 तारीख को जारी किया जाएगा, तो उस दिन डाउनलोड करने के बाद आप जो है ऊपर में सर्च का ऑप्शन देता है, वहाँ पर आप अपना रोल नंबर लिखेंगे तो आपका डायरेक्ट जो भी डिस्ट्रिक्ट में होगा, अगर लिस्ट में नाम आया होगा यानी कि रोल नंबर आया होगा तो आपका शो करने लगेगा। और शो किस तरह से करेगा तो इस रो में आप देखेंगे जो इस तरह से रोल नंबर आएगा। उसके बाद आप देख लेंगे यहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट तो आपका शो करेगा, उसका बाद टाइमिंग देख लेंगे और यहाँ पर आपका जो है डेट शो करेगा जो किस दिन जाना है, यानी कि जैसे यहाँ पे दो तीन इक्कीस दिया हुआ है, इसी तरह से आपका डेट मेंशन रहेगा वहाँ पर जो किस दिन आपको जो है जाना है और कब उपस्थित होना है तो 10 बजे, यानी कि 10 बजे से काउंसलिंग स्टार्ट हो जाता है। और सभी डॉक्यूमेंट के साथ जाएंगे, अगर कोई डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप काउंसलिंग में ज़रूर जाइए। और जाने के बाद जो है वहाँ पर ऑप्शन आपको दिया जाएगा काउंसलिंग में जो भी डॉक्यूमेंट अगर नहीं रहेगा तो उसको जो है समय आपको दिया जाएगा कुछ दिनों का, जैसे कि आप जमा कर सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। एप्लीकेशन दे कर के भी एडमिशन होता है, बाद में आपको जमा करना रहता है डॉक्यूमेंट, ठीक है, अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो। और आप यहाँ पर समझ सकते हैं इजी वे में जो देख लीजिए यहाँ पर डेट टाइम और यहाँ पर जो है कैटेगरी, ये जो है रिजर्व कोटा का होता है एस एम क्यू और डी क्यू। उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पर जो है कैटेगरीज अनरिजर्व, पहले जो नाम आता है जो अनरिजर्व के कैंडिडेट का आता है, यानी कि लिस्ट में जो है अनरिजर्व। उसके बाद हम देख लेंगे आगे बढ़ के जो किस तरह से आएगा, तो ये आप देख सकते हैं सब में अनरिजर्व यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी कि कैटेगरी अनरिजर्व का है। उसके बाद आप देख सकते हैं पहले जो है अनरिजर्व कैटेगरीज वाइज होगा एडमिशन, उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद देखते हैं क्या है। तो आप यहाँ पर अनरिजर्व ही शो कर रहा है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है पटना डिस्ट्रिक्ट का, यानी कि डेट दिया गया है, और यहाँ पर दिया गया है कैटेगरी एस टी। ठीक है, तो एस सी कैटेगरी में जितना, एस टी कैटेगरी में जितना कैंडिडेट होंगे उनका रोल नंबर यहाँ है। तो आप जिन कैंडिडेट का इसमें रोल नंबर होगा उस उनको जाना होगा इस तिथि को, यानी कि जो दिन आपको डेट दिया जाएगा उस दिन जाना होगा, प्रेजेंट होना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं एससी कैटेगरी का जारी किया गया है, यानी कि कैटेगरी वाइज जारी किया गया है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ईबीसी का कैटेगरी का जारी किया गया है। उसके बाद देख लेते हैं, उसके बाद आप देख सकते हैं बीसी का जारी किया गया है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है आरसीजी का जारी किया गया है। उसके बाद चलिए नीचे देख लेते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस का भी जो कैंडिडेट होंगे जिनका रोल नंबर इसमें आया होगा उनको जो है इस दिन जाना था। तो चलिए ये तो समझ गए आप पटना डिस्ट्रिक्ट का। उसके बाद देख लीजिए इस तरह से आपका मेंशन रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका मेंशन रहेगा district wise merit list mop counselling, यानी कि आप अपना डिस्ट्रिक्ट देख लेंगे। भोजपुर डिस्ट्रिक्ट है तो भोजपुर, यानी कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपने अप्लाई किया होगा, जिस डिस्ट्रिक्ट से, उस डिस्ट्रिक्ट में जा कर के आप अपना चेक कर लेंगे। जो भी कैटेगरीज में आते हैं कैटेगरी वाइज भी, नहीं तो अनरिजर्व में आते हैं तो अनरिजर्व वाइज भी, मतलब आप अपना पहले रोल नंबर सर्च करके चेक कर लेंगे जिस भी कैटेगरी में, यानी कि जहाँ भी जिस दिन भी आपको शो करेगा उस दिन जो है आपको जाना होगा काउंसलिंग के लिए। ठीक है, उसके बाद देख सकते हैं इसमें मतलब सभी डिस्ट्रिक्ट का जो है शो करेगा आपका। तो आप जो है समझ गए होंगे। पहले जो है इसमें जो है रिजर्व कैटेगरी का शो करता है, उसके बाद जो है अनरिजर्व कैटेगरी का शो करेगा, उसके बाद जो है आपका कैटेगरी वाइज शो करेगा। तो इसी तरह जो है आपका जो है लिस्ट जब भी जारी होगा तो आपका शो करेगा। तो आप अपने अनुसार देख लेंगे इसको जो है, जो आपका किस दिन काउंसलिंग है, किस तिथि को है, किस कैटेगरी में आप आते हैं, तो वो तो आप खुद जानते होंगे। तो आशा है कि आप लोग समझ पाए होंगे। तो कई कैंडिडेट का डाउट हो रहा था जो सर कैसे होगा, कब लिस्ट जारी होगा, तो आपका जो है लिस्ट जारी किया जाएगा, यानी कि 22 तारीख को जो है जारी होगा लिस्ट। उसमें आप अपना चेक कर लीजिएगा। 20 तक काउंसलिंग है तो सबमिट कर दीजिए। जितना भी ऑप्शनल आईडी क्रिएट होता है तो ये क्रिएट इसलिए होता है जो कितना लोगों ने mop-up counselling में भाग लिया है और उन सभी कैंडिडेट का जो है रोल नंबर जो है इस तरह से शो करेगा, लिस्ट में जारी किया जाएगा तो सभी डिस्ट्रिक्ट का। आशा है कि आप लोग समझ गए होंगे। और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेके जाना है इसका जो है आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। और सभी डॉक्यूमेंट जो है आप ले करके जाइएगा, जो भी प्रिंट आउट ले करके जाना है वो उसका जो है दो तीन कॉपी करा करके लेके जाइएगा। और फ़ोटो भी दस बारह ज़रूर ले लीजिएगा, जिससे कि आपको वहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट ना हो और आपका जो है एडमिशन हो जाए और किन्हीं कैंडिडेट का छूटे नहीं। इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो भी अपडेट आएगा आपको चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिंक दे दिया जाएगा, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है। तो आशा है कि आप लोग समझ पाए होंगे। और आप लोग को अच्छा लगा हो जानकारी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा, जिससे कि आपको रिप्लाई मिल के जवाब मिल सके। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much watching this video. Like, subscribe और शेयर करना ना भूलें friends. Thank you so much.